गुड़ मोरींग विद्यार्धी मुत्रो आपड़े गई काले दबान को ने केवा है तो के दबान समत्ता पेल आपड़े थको समो जो पड़े थको अटले के कोई पड़े सपाटी छे थारो के या सपाटी छे तो एन्ने लंब रूपे लागता बढ़ने थको केवा माँ यो तो एपन वास्त उपर लंब रूपे नेवांस ना डिग्री है तमें जो तमें तको बढ़ लगाड़ो तो एपने तमें धको केशो अन्ने एकम सपाटी उपर एकम चेत्रपड उपर तमें तको मारो छो ए धकाने दबाण केवामा आऊँशे जेम के हूँ तमा हाथ वड़े अटली सपाटी उपर लेके अटला भागमा जो बढ़ लगार तो होए तो एकम चेत्रपड उपर तको लागे छे लंब सवरूपे तको लागे छे एन्ने तमें दबाण एवू सब्द उप्योग करता हाता तो आजे आपड़े एतो खनपदार तुपर आपड़े जोईतुके दबाण लगाड़ी छे हवे आपड़े जोवानू छे तरल मा दबाण तरल मा दबाण समत्ता पेला तरल वस्तु कोने के वाई ए समझवी पड़े तरल अटले के प्रवाही अने वायू वायूमा जे हवा चे तो हवा पण जे पण बती वस्तु उचे वस्तु पर दबाण लगाड़े जे आउपरांद प्रवाही पण अमूक अन्चे कोई पण वस्तु पर दबाण लगाड़े जे प्रवाही पण दबाण धरावे चे प्रवाही पण दबाण धरावे चे जेम के पाणी चे परबर पाणी पण एन्नी अंदर रहेली वस्तु उपर अमूक अन्चे तबाण लगाड़े जे आपणे एन्ना उदार्ण जोईए जेम के तमें स्विमिंग पूल मा जाओ जो त्यारे स्विमिंग पूल मा तमने पोतानू सरीर जे हवामा होई चे वजन एन्ना गरत तमारू सरीर ओच्छा वजन वाड़ू दाख से बद्धी दिशामा सर्खु दबाण लगाड़े चे एडले के तरल कोई पन वस तुझे जेम के आपणे पाणी भरेली बोटल राखे दें तो पाणी भरेली बोटल चे तो एन्नी अंदर जे प्रवाही रहलूआई एप्रवाही आ बोटलना अंदरनी बद्धी सपाटी पर एक सर्खु दबाण एक तो बद्धी दिशामा उपर नीचे साइड मा बद्धी दिवाल उपर दबाण लगाड़े ए दबाणनू मुल्य पन समाना से और बद्धी दिशामा एकत सर्खु मुल्य नू दबाण लगाड़े चे अलेके तरल अलेके आपकोई पन जातनू प्र प्रवाही चे ए समान मुल्य नू अने बदीत दिशामा एक सर्खु दबान लगाडे चे आवावे अपने अमुक उदारनों जोईए जेमके प्रवाहीमा कोई पन जहां चे तरी सके चे पर आ गैकालनों उदारन आपने जोईए तो के एमना आकार ना कारने थाइने प्रवाह प्रवाही उपन नी दिशामा पाणि नी उपन नी दिशामा तरी सके चे आहातु तरल मा देबान के तरल पन अमुक प्रकारे दबान धरावे चे अवे आ तरलनों दबान जोईशनों ओपियोकरीन आपने एक बिजो मुद्धोपन समाजवानों चे जेने के वासे उत लवक्तानों उपियोकरीन चे आपधी वस्तु आपडे शिक्वानी चे तो एनना पिल आपडे आमुक उधारण जोई तो के स्विमिंग पुल मा वजन पेल्लू उधारण चे श्विमिंग पुल मा वजन जे तम्ये सामानी यरीते कोई पन स्थितिमा ओबाचो ने ए स्थितिमा तम्हारा सरीनु वे वजन तम्हें एशास करी शको चो एटलूझ वजन तम्हें पाणी मा ने करी शको तम्ये तमारा सर्रिण्णू वजन चे पाणी मा तम्ये ओच्चू होई एवो तम्ये अनुभव करी सक्षो तो आथियो पाणी मा वजन पजी जे कुवामा पाणी भरेली डोल बिजू उधारण चे कुवामा पाणी भरेली डोल होई जे आरे तम्ये कोईपण टाकामा आथुआ तो कोईपण जे प्रवाही भरेली होई एमा तम्ये डोल बरोजो डोल भरती वक्ते जहारे तम्ये डोल पाणी नी अंदर हासे अन्ये तम्ये उचकता हासो त्यारे डोलनों वजन तम्ये ओचो लाग से जहारे एज वजन तमें जहार डोलने बहार कारले सो लगे संपुर्ण निते डोल चे प्रवाहिनी बार आवी जासे त्यारे डोलनों वजन वधारे लाग से आ बदा नुकारण सु तो के उत्पलावगता पची जहां जो पाणी मा तरी सके छे त्रिजू दारण से जहां जो पाणी मा तरी सके छे चो आन्ना माटे बे कारण छे के प्रवाही दबाण तरावे छे प्रवाही कोई पन वस्तू उपर दबाण लगार तो वह से बिजी वस्तू एम नो आकार आ बन्य वस्तू भेगी थाईने जहां जे पाणी नी उपर तरी सकतू होई छे तमें एम नम सामानी एरिते जहां जना अलग-अलग लोखन ना पाटस होई छे अन्ने पत्रा होई छे ए तमें पाणी मा नाग जो ए डूबी जसे पाण ए अमुग जो कस आकार धरावे छे ए आकार ना कारणे थाईने अन्ने प्रवाहिनी जे दबान होई छे ए ना कारणे थाईने जहां ज पाणी मा तरी सकतू होई छे वे एक प्रवरुती आपेली छे ए प्रवरुती मा शू करेलू छे तो के एक पात्र लेवानू छे ए पात्रमा अमूक अन्सुधी तमें पाणी भरी दियो हवे ए पाणी भरेली बोटल छे एमा तमें जे कोई पन प्लास्टिक नी खाली बोटल एन्नी एन्ने हवा चूज तरीते बंद करें प्लास्टिक नी खाली बोटल एटले के कोई पन पात्रमा पाणी भमूक अन्सुधी पाणी परो अन्न ए पाणी मा उपर नी बाजू प्लास्टिक नी खाली बोटल राखो याद राखो के प्लास्टिक नी खाली बोटल मा काई पन वस्तु बरवानी नती नई पाणी के नेका एटलेम माटे थे ने एन्नी अंदर हवा रहेली हसे तो जे प्लास्टिक नी खाली बोटल चे एन्ने उपर ढाकना थी हवा चूज तरीते बंद करी दियो हवे चे आँ हवा चूज तरीते बंद करेली बोटल ने तमें पाणी मा राखो तो ए तमने पाणी नी सपाटी उपर तरती जोवा मडशे केम के एन्ना उपर जो एक तो आपड़े बोटलनू वजन आपड़े आज प्रक्राण मा आगर भड़ी गया के कोई पण वस्तुनू वजन केटलू केवा तो के वे वस्तु उपर निचे नी दिशामा जेटलू गुरुत्वा करशन बढ लागे जे एटलू एमनू वजन थ अणिज प्रवाही द्वारा ए वस्तु उपर उपर निचे नी दिशामा आप्रवाही द्वारा आपड़े बोटलू उपर उपर निचे नी दिशामा बढ लाग से तरलू द्वारा बढ ए तरल द्वारा जे उपणी दिशामा बढ़ लागे छे ए बढ़ ने आपड़े उद प्लावकता एवो सब्द उप्योग करिये छिए के अहीं बोटल जे तरे जे पाणी दिशापाटी उपर अणि तमे जेम जेम आप बोटल ले नीचे नी दिशामा दुबारता जशो M-M प्रवाही द्वारा उपर नी दिशामा धको लाग सरलेके उद फ्लावकता बढ़ जे ए वधड़ु जासे अनि जेम जेम तमें प्लास्टिक नी बोटल प्रवाई नी अंदर निचे डुबारता जासो एम एम तमने वधारे बढ़ आपनो पड़ से अनि वधारे बढ़ नो उप्योक करें निचे दिसामा धको लागाडवो पड़ से तो आ अनुपाव यह उथासे के जेम जेम निचे नी सपाटिक पर जाता जासो एम एम तरल द्वारा उत्पलवकता लेके उपड़ नी दिसामा धकलातू बढ़ एवधतू जासे जो अहीं कोईपण पदार छे एयां जो उत्पलवकता बढ़ एपदार्त ना वजन करता लेके पदार्त नूँवजन ओचू अने उत्पलवकता वधारे होई तो एवा पदार्त बढ़ाय तरल मा तरी सके लेके जे पाणी द्वार लागतू बढ़ छे एगुरुत्वा कर कर्शन बढ़ वजन अटले आपने आहियां एपण कई सकी के गुरुत्वा कर्शन बढ़ जो निचर नी दिशामा लागतू बढ़ छे एनना करता उपणी दिशामा लागतू बढ़ अरलेके उत्पलवकता वधी जसे त्यारे कोईपण वज एवी वस्तु छे एप्रवाह मा तरी शके तो आवाज बिजा उदारनों जोई आपने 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 बिजो चे के पाणी पदार्थ तर्ये चे अत्वा तो डूबे चे कोईपण सपाटी मा कोईपण पदार्थ तर्ये चे अत्वा तो डूबे चे एन नकी के रितना अधार थाई तो जे रितना आपने आईयां जोई ज्यारे कोईपण वस्तुनू वजन चे ए वधार यासे उत्पलवक्ता करता पदार्थ नू वजन ए ज्यारे वधार यासे लेके उत्पलवक्ता ओची हसे त्यारे कोईपण पदार ज्यारे वजन नीचे आशे लेके गुर्तवाकर्शन बणदा काण जेन वजन चे ए वधार यासे के ना करता तो के पाणी द्वार उपणी दिशामा जे बढ़ लागे चे तरल द्वारा बढ़ उत्पलवक्ता ए उच्चु आशे त्यारे कोईप उत्पलवक्ता वधारे हासे और पदार्थनू वजन उच्चु हासे त्यारे वस्तु तरे चे एम कही शकाए अब बे उदार्णा पिलाचे आम पदार्थनू वजन वधारे और उत्पलवक्ता ओचे एमा उदार्ण तमारे एक उप्योग करू होई तो लोखंड नी खिल अन्ने आया तमारे प्लास्टिक नी बोटल आब बे उदार्ण तमे लई शको कैसे पदार्थनू वजन वजन वधारे लोखंड नी खिलीण वजन वधारे खें को ना करता प्लास्टिक नी बोटर आतो उत्पलवक्ताना आधर आपणे जोईू अवे जोवानू छे घंतानी सापेक्से अपड़े पदार्त तरे छे के डूबे छे ए आपड़े जोईू उत्पलवक्तानी सापेक्से अवे आपड़े जोवानू छे घंतानी सापेक्स लेके कोईपण पदार्त नी घंता एक एटलू घट चे अथुआ तो केटली घंता धरावे जेम के आपड़े बे वस्तु उदारन लेए ए त्रण वस्तु एक लोखान नोटु कड़ोचे बिजू एटलोच समान कद धरावतो लाकडा नोटु कड़ोचे अण त्रिजू एट सोथी वधारे घंता आशे जेना कारणे एनू सोथी वधारे दढ़ पण थासे एनू सोथी वधारे गुरुत्वा कर्शन बढ़ लागवाना कारणे एनू सोथी वधारे वजन थासे त्यार पच या उसे लाकडु तो एनू घंता समनीरे ते ओची थासे ने ओची थावान दाढ पन वहक हो ना कारण है वर जों प्रावी चे तो के 9.8 मीटर प्रती सेकंड स्क्वियर आटलो प्रवेक उद्पवे चे तो जीनो मुल्यत समान डेसे हवे कोईपण दिसामान निचे गुरुत्वा करस्ण बढ़ केटलू लागे चे एनो आदार कोईपण वस्तुना दाडू उपारे चे जेम दाड वधारे एम वधारे होई त्यार वधार डूबी जासे तो एज रितना घंता तो ज्यारे तमे पाणीनी घंता वधारे हासे पाणीनी घंता वधारे हासे कोई पाण वस्तुनी घंता ओची हासे त्यारे पदार्थ तरे चे लेके ज्यारे पाणीनी घंता जे वधारे हासे एनी उपर राखेला बिजा कोई वस्तुनी सापेक्समा आये तमे एव उदार्ण पल लाई सको तेल और लाकडू तेल और लाकडा नी घंता चे पाणीनी घंता करता ओची चे अलेके वस्तुनी घंता ओची छे एटला माटे थे इन्ये तेल अने लाकडू से ये प्रवाही उपर तरी सके छे ज्यारे तमें वस्तुनी घंता एवधा रहासे ज्यारे पाणी नी घंता ओची हसे त्यारे वस्तु डूब्ये चे ज्यारे आया तमें लोखंडन लेशाको लोखंडनो टुकुडो लोखंडनो टुकुडो चे एणी घंता ओधारे होई चे प्रमाणमा जे मोटा भागना धातु ओई चे धातुनी घंता ओधारे होई चे येटला माटे चाहिने और पाणीन घंता येनी सापेक्स ओच्ची होई चे एटला माटे थेने वस्तु निच्छेनी तरफ गुरुत्वा कर्श्रम पर वतारे लागे चे अन्ने दढ़ पन वतार होई चे एटला माटे थेने ए वस्तु पाणीमा डुबी जाए चे तो आजे आपने सिखा, तरल पन दबान धरावेचे, लेके कोई पन प्रवाही पन दबान धरावेचे, और बिजी वस्तु उपर दबान लगाडेचे, जैनके आईयां प्लास्टिक नी बोटन नी उपर, उपर नी दिशामा दबान लगाड़तु होईचे, तो एने उत्पलवक उपर ज़िएचे, आपने आउटा पिरियाड मा आपड़े आर्कीमिडीजनो सितांद विशे पंसुर। थेंक्यू।